Hi everyone, welcome back to Apni Kaksha. आज की क्लास में हम NCERT एंड एक्सरसाइज सॉल्व करने वाले हैं physics के सेकंड चैप्टर के लिए, that is forces and laws of motion. सारे के सारे न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करने वाले हैं, थ्योरी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर को पढ़ने से पहले, क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले आपको सारे कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए, इसलिए आपको पहले जाके चैप्टर पढ़ना है। उस चैप्टर की पूरी वीडियो चैनल के ऊपर पहले से है, आप वहाँ पे जाके देखिए। उसके बाद फिर हम NCERT की इस एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या पूछा गया है। एन ऑब्जेक्ट एक्सपीरियंसेस, कोई एक ऑब्जेक्ट है, object experiences a net zero external and unbalanced force. Balanced force और अनबैलेंस्ड फोर्स हमने पढ़ा है क्या होता है। देखो मान लेते हैं एक ब्लॉक है हमारे पास, एक टेबल टॉप के ऊपर रखा हुआ है, इसके ऊपर अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन से सेम मैग्नीट्यूड का फोर्स अगर हम एक्सर्ट करेंगे, मान लो यहाँ से भी हम फाइव न्यूटन न्यूटन अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ से भी पाँच न्यूटन ही अप्लाई कर रहे हैं, दोनों क्या है, इक्वल है, बैलेंस्ड फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, तो क्या ये बॉक्स मूव करेगा? बिल्कुल भी नहीं, ये मूव कर ही नहीं सकता क्योंकि बैलेंस्ड फोर्स अप्लाई हो रहा है। ये जो मोशन होता है, ठीक है, मोशन का रीजन क्या है, अनबैलेंस्ड फोर्स। जब यहाँ से हम ये पाँच न्यूटन का फोर्स को रिमूव कर देंगे और यहाँ से जब फाइव न्यूटन का फोर्स लग रहा है एक ही डायरेक्शन में, तब ये जो ब्लॉक है ये क्या करने वाला है, यहाँ पे मूव करने वाला है इस डायरेक्शन में, यानी कि अनबैलेंस्ड फोर्स की रिक्वायरमेंट होती है मोशन के लिए, पहला पॉइंट, ठीक है। चलिए क्या पूछा गया है यहाँ पे, an object experience experiences a net zero external unbalanced force. उसके ऊपर जो अनबैलेंस्ड फोर्स है वो कितना लगाया गया है, zero. Unbalanced force is zero, यानी कि कोई भी एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स वहां पे नहीं अप्लाई हो रहा है। It is possible for the object to be travelling with the non zero velocity. क्या ऐसा पॉसिबल है क्या, जब हम अनबैलेंस्ड फोर्स जो है, फोर्स जो है उसके ऊपर जीरो लगा रहे हैं, तो क्या उसकी जो वेलोसिटी है वो फाइनाइट हो सकती है? नॉन जीरो का मतलब क्या हुआ, ग्रेटर देन जीरो, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, यानी कि फाइनाइट वेलोसिटी क्या उसकी हो सकती है? अगर हो सकती है तो हमें उसका रीजन पूछा गया है, ठीक है। तो चलिए इसकी एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पे देखेंगे। हमने फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन के अंदर क्या पढ़ा है, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मोशन के अंदर है तो वो हमेशा मोशन में रहना चाहती है। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहती है, कब तक, जब तक उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं होगा। सेम किसके साथ है, मोशन के साथ है। जब तक फ्रिक्शनल फोर्स नहीं आएगा तब तक वो जो बॉल ग्राउंड पे हमने डाली है वो मूव करती चली जाएगी, बट कुछ टाइम बाद वो बॉल क्यों रुक रही है, क्योंकि फ्रिक्शनल फोर्स अपोजिट डायरेक्शन वाला उसको अपोज करके रोक रहा है। इसका मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो मोशन में है तो वो मोशन में रहेगी। इसका मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर हमसे पूछा गया है, क्या ऐसा पॉसिबल है कि फाइनाइट वेलोसिटी उसकी हो अगर उसके ऊपर कोई अनबैलेंस फोर्स नहीं लगाया गया है? तो यस, हम कह सकते हैं कि वो according to the Newton's first law of motion, no net external force is needed. कोई एक्सटर्नल फोर्स हमें रिक्वायरमेंट नहीं है to move an object with the constant velocity. अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है तो अनबैलेंस फोर्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है हमें। ये हमने फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन से सीखा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यस, ये बिल्कुल, ये जो सिचुएशन है बिल्कुल पॉसिबल है। फाइनाइट वेलोसिटी उसकी हो सकती है जब, जब वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा हो। क्लियर? चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं, हमारा question number second. Question number second के अंदर क्या पूछा गया है? When a carpet is beaten with a stick, जब एक कारपेट को स्टिक से हम बीट करते हैं तो जो डस्ट पार्टिकल्स है वो बाहर निकल जाते हैं। इसका एग्जाम्पल हमने क्लास में भी पढ़ा था, मैंने आपको जो चैप्टर है जब पढ़ाया था तो उसके अंदर मैंने हम, हमने काफ़ी सारी एप्लीकेशन पढ़ी थी इनर्शिया ऑफ रेस्ट की, इनर्शिया ऑफ मोशन की, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल है? कारपेट वाला एग्जाम्पल है हमारा इनर्शिया ऑफ रेस्ट का, ठीक है। किसका एग्जाम्पल है? इनर्शिया ऑफ रेस्ट का ये एग्जाम्पल है। कैसे हुआ ये इनर्शिया ऑफ रेस्ट का एग्जाम्पल? देखिए, जब यहाँ पे ये हमारा कारपेट है, ठीक है, कारपेट को जब हमने स्टिक से बीट करना स्टार्ट किया, बीट करने से ये जो कारपेट है ना, ये तो मोशन में आ गया। ये किसमें आ गया है? मोशन में आ गया है, ठीक है। अब ये जो कारपेट के ऊपर क्या है, मान लीजिए ये क्या है, डस्ट पार्टिकल्स, इसको मान लेते हैं हमें डस्ट पार्टिकल्स। कारपेट मोशन में आया है, डस्ट पार्टिकल्स अभी भी रेस्ट में रहना चाहते हैं, they tend to be in rest, जिसकी वजह से कारपेट मोशन में आएगा और ये जो पार्टिकल्स है, डस्ट पार्टिकल्स, ये नीचे गिर जाएँगे इसी वजह से। तो हम क्या कह सकते हैं कि इनर्शिया ऑफ रेस्ट की वजह से डस्ट पार्टिकल्स नीचे गिर जाते हैं और कारपेट से क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। तो इसकी एक्सप्लेनेशन में हम क्या लिखेंगे, simple, when the carpet is beaten, जब हम कारपेट को बीट करेंगे किसी भी स्टिक से, तो fibre of the carpet come in the motion and the dust falls due to the inertia of rest, क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स है वो अभी भी रेस्ट में ही रहना चाहते हैं, जबकि जो कारपेट का फाइबर है वो मोशन में आ चुका है। क्लियर? चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, if why is it advised to tie any luggage kept on the roof of a bus with a rope? अगर किसी बस के ऊपर कोई लगेज रखा हुआ है तो उसको हम रोप से टाई क्यों कर देते हैं? अगर टाई नहीं करेंगे तो जैसे ही बस मोशन में आएगी तो वो क्या कर जाएगा, गिर जाएगा, फॉल बैक करेगा। तो इसका रीजन क्या है? मान लीजिए हमारे पास एक ये बस है, ठीक है, दिस इज बस, ओके, इसके ऊपर क्या रखा है, लगेज रखा है, ये हमारी बस की विंडोज हो गई हैं। मान लीजिए बस एकदम से मोशन में आई है, जैसे ही बस मोशन में आएगी तो लगेज का जो नीचे वाला पार्ट है ये भी किसमें आएगा, मोशन में आएगा।
जबकि लगेज का ऊपर वाला पार्ट अभी भी किसमें रहना चाहता है, रेस्ट में रहना चाहता है। This is the reason, inertia is the reason ये जो लगेज है क्यों फॉल बैक कर रहा है। ठीक है, इस चीज़ को आप एक्सप्लेन करके आएंगे। इस तरीके से आप रिप्रेजेंटेशन डायग्राम भी बना सकते हैं। ठीक है, सुंदर सी बस बनाना, ये तो अच्छी बस नहीं बनाई है मैंने। ठीक है, तो इस तरीके से आप एक्सप्लेनेशन इसकी लिखेंगे, ये वाला डायग्राम आप बना सकते हैं। ठीक है, तो अच्छा इंपैक्ट जाएगा एग्जामिनर के ऊपर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं। A batsman hits a cricket ball which then rolls on the level ground after covering a short distance, the ball comes to rest. इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि कुछ टाइम बाद जो बॉल है जो रोल डाउन कर रही थी वो कुछ टाइम बाद रेस्ट पे क्यों आ रही है, क्यों? फ्रिक्शनल फोर्स, सिंपल सा बैकवर्ड साइड पे जो फोर्स लगता है उसको हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्शनल फोर्स। अब इन तीनों चारों ऑप्शंस में देख लीजिए कहाँ पे आपको दिया गया है frictional force. There is a force on the ball opposing the motion. मान लीजिए ये बॉल है, इस टाइप इस साइड पे ये मूव कर रही है, तो कुछ देर बाद जब ये रुक जाएगी तो फ्रिक्शनल फोर्स क्या लगेगा इसके ऊपर, जो कि बैकवर्ड डायरेक्शन में होता है। इसी वजह से option number C will be correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, a truck starts from rest and rolls down a hill with a constant acceleration, it travels a distance of 400 meters, इसको मीटर्स करना, 400 meters in 20 second, find its acceleration, find the force acting on it if its mass is 7 metric ton. 7 metric ton का क्या मतलब होता है, 1 मीट्रिक टन के अंदर कितना होता है, 1 टन के अंदर 1000 केजी होते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, 7000 केजी की यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, चलिए अब पूछा क्या है, ट्रक स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी क्या हो गई है, जीरो हो गई है, and rolls down a hill with constant acceleration, it travels a distance of, distance कितना कवर किया इसने, एस 400 मीटर कवर किया है, एंड जो टाइम कवर किया है, कितने टाइम में, 20 सेकेंड्स के अंदर इसने कवर किया है। ठीक है, फाइंड इट्स एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन हमें ए फाइंड आउट करना है इसका। ठीक है, एंड फोर्स, फोर्स भी फाइंड आउट करना है। ठीक है, फोर्स निकालना है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, F is equals to M A, तो उसके लिए ए तो हमें चाहिए, तो सबसे पहले हम एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं। इसमें जब हमें, हमें इनिशियल वेलोसिटी गिवन है, एस गिवन है, टी गिवन है, ए निकालना है, तो क्या हम फॉर्मूला यहाँ पे यूज करेंगे, देखो S is equals to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर, ये हमारी इक्वेशन ऑफ मोशन है जो हमने मोशन चैप्टर के अंदर पढ़ी थी। एस की वैल्यू हमें गिवन है, कितनी हो जाएगी, 400 मीटर्स, initial velocity is zero, तो ये पूरा जीरो हो गया, हाफ ए एक्सेलरेशन हमें फाइंड आउट करनी है, इनटू टाइम हमें कितना गिवन है, 20 सेकेंड्स, तो 20 का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, 400 इज इक्वल्स टू, ये पूरा कैंसिल आउट हो गया ना, जीरो हो गया, तो हाफ इंटू ए इंटू में 400 हो गया है, यहाँ से हम काट देंगे तो कितना आ जाएगा, 200, तो यहाँ पे कितना आ गया है देखो, 400 इज इक्वल्स टू Is equals to two hundred into acceleration. इसको हम इधर बैक साइड पे भेजेंगे तो कितना आ जाएगा, 400 अपॉन 200। तो क्या आ गई ये 2। एक्सेलरेशन कितनी आ चुकी है हमारी, इसको ढंग से लिखेंगे, acceleration is equal, is equals to 2 metre per second square, ठीक है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक्सेलरेशन आ चुकी है हमारी। एक्सेलरेशन हमारे पास आ गई, हमें फाइंड आउट दूसरा क्या करना है, फोर्स। तो F is equals to, force is equals to M into में A, mass into acceleration. Mass कितना दिया गया है हमें, देखो इसका, अ, 7 मीट्रिक टन, यानी कि इसको 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे और एक्सेलरेशन कितनी गिवन है 2, ठीक है, तो 14,000 हमारा आंसर हो जाएगा। फोर्स न्यूटन में हमने यहाँ पे निकाल लिया है, ठीक है। आई होप आपको पूरी एक्सप्लेनेशन समझ में आई हो, आ गई होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम इसको एक बार देख लेते हैं। 7 मीट्रिक टन किसके इक्वल हो जाएगा, 1000 से हमें मल्टीप्लाई करना है, 7000 केजी के इक्वल हो जाएगा ये, ठीक है। फिर हम इस तरीके से इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर आपको हैंड राइटिंग में कुछ इशू आ रहा है यहाँ पे तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अभी हम मूव करने वाले हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a stone of 1 KG is thrown with the velocity of 20 metre per second, ठीक है। स्टोन का मास दे रखा है यहाँ पे। सबसे पहले हमें न्यूमेरिकल के अंदर जो गिवन चीजें होती है वो लिख लेनी है। मास ऑफ स्टोन, स्टोन का मास हमको गिवन है कितना, 1 केजी गिवन है। इसकी वेलोसिटी भी दे रखी है हमें, वेलोसिटी भी गिवन है, कितनी गिवन है, 20 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, okay. Across the frozen surface of the lake and come to the rest after traveling the distance of 50 meter, ठीक है। बाद में ये किस पे आ गया है, रेस्ट पे आ गया। इनिशियल वेलोसिटी हो गई है इसकी, फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई इसकी, रेस्ट पे आ गया तो जीरो हो गई है, ठीक है। Travelling with the distance of 50 metre, what is the force of friction. S क्या हो गया हमारा, 50 मीटर हो गया है। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन हमें निकालने को दे रखा है between the stone and ice, ठीक है। Force of friction, frictional force हमें निकालना है, फ्रिक्शनल फोर्स हमको फाइंड आउट करना है। मास गिवन है, वेलोसिटी गिवन है, ठीक है, और, अ, इनिशियल वेलोसिटी हमारी क्या है, जीरो है, ठीक है। तो एफ अगर हमें निकालना है तो एम इंटू में ए, एक्सेलरेशन तो हमें चाहिए ना, मास तो हमें गिवन है 1 के जी बट एक्सेलरेशन नहीं है, तो सबसे पहले तो एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा। तो v square minus U square is equals to two A S, हमने ये वाली इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ी है चैप्टर नंबर 1 physics में, ठीक है। तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी हमारी क्या है, जीरो, जीरो का square minus initial velocity is 20 metre per second, तो 20 का स्क्वायर कर देंगे हम यहाँ पे, इज इक्वल्स टू 2। एक्सेलरेशन हमें फाइंड आउट करनी है और डिस्टेंस हमें कितना गिवन है, 50 मीटर्स, तो यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे, 50 मीटर पुट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे कितना आ गया हमारा, 100 इंटू में एक्सेलरेशन, और ये क्या आ गया है, देखो ये तो जीरो ही हो गया, ये कितना हो गया हमारा, 400 हो चुका है, ठीक है। इसको हम इस साइड पे लेके आएँगे तो देखो क्या हो जाएगा नेक्स्ट में, 400 अपॉन 100, ये कट हो गया यहाँ पे, और ये यानी कि acceleration is minus four metre per second square. Acceleration हमारी ये आ चुकी है। क्या अब हम फोर्स नहीं फाइंड आउट कर सकते? F is equals to M A, ठीक है। इसका कलर चेंज कर लेते हैं एक बारी, सेकंड पार्ट अभी हम सॉल्व कर रहे हैं। F is equals to mass into acceleration, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मास वन के जी इंटू में एक्सेलरेशन हमने अभी निकाली माइनस फोर, तो कितना आ गया, force is equals to minus four newton के इक्वल हमारा फोर्स आ चुका है, ठीक है। क्लियर हुआ? चलिए अब हम इसकी एक्सप्लेनेशन एक बार फिर से देख लेते हैं। देखो इस तरीके से हमने, अ, इक्वेशन अप्लाई करी और माइनस फोर न्यूटन, नेगेटिव साइन का आपको ज़रूर ध्यान रखना है और यूनिट्स जो है ज़रूर लिख के आनी है, ठीक है। आंसर डायरेक्टली ऐसे रिपोर्ट नहीं करोगे फोर आ गया आंसर, बिल्कुल गलत हो जाएगा, मार्क्स कटेंगे, ठीक है, बहुत सारे मार्क्स कट जाएंगे आपके फिर अगर आप यूनिट नहीं लगा के आओगे तो। यहाँ पे न्यूटन मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमने एक्सेलरेशन फाइंड आउट की तो आपको मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यहाँ पे लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Unit is very very important, clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, eight thousand K G engine pulls a train of five wagons each of 2000 kg along a horizontal track. If the engine exerts a force of 40,000 Newton and the track offers a frictional force of 5,000 Newton, then calculate the uh, net accelerating force. ठीक है, पहला पार्ट और दूसरे में क्या निकालना है, acceleration of the train. Train की क्या फाइंड आउट करनी है, एक्सेलरेशन हमें फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले हम यहाँ पे जो गिवन चीजें हैं आपकी वो सब लिख लेते हैं। क्या क्या गिवन है, देखो हमें मास दे, दिया है इंजन का, ठीक है, mass of engine is 8000 KG, ठीक है। इसके साथ साथ हमें, अ, ये जो पांच वैगन्स है जिसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, ये क्या पांच है, डब्बे, ट्रेन के डब्बे हैं ये पांच, ठीक है। मास ऑफ डब्बा, एक डब्बे का मास कितना है, 2000, टोटल, टोटल डब्बे कितने हैं, पांच, तो टोटल मास कितना हो जाएगा, 10,000 हो जाएगा भाई, वेरी गुड, ठीक है। ये हो गया, ये टोटल मास हो गया हमारा ट्रेन का। तो टोटल मास निकाल सकते हैं, total mass of train, train का टोटल मास कितना हो जाएगा, इंजन का मास प्लस में जितने डब्बे हैं उसके, ठीक है, 10,000, कितना हो गया टोटल, 18,000 केजी हो गया है मास ऑफ ट्रेन। पहली चीज हमने कैलकुलेट कर लिया है यहाँ पे, ठीक है। फिर आपसे क्या पूछा गया है, इफ द, अच्छा फ्रिक्शनल फोर्स भी हमें यहाँ पे गिवन है। फ्रिक्शनल फोर्स हमें जो गिवन है ट्रैक के ऊपर जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है उसकी वैल्यू कितनी है, फ्रिक्शनल फोर्स है आपका 5000 न्यूटन। अब फ्रिक्शनल फोर्स है तो अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा होता है, इस वजह से नेगेटिव यहाँ पे मैंने यहाँ पे साइन लगाया है, ठीक है। If the engine exerts a force, engine जो है वो कितना फोर्स लगा रही है, ये ई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, फोर्स एक्सर्टेड बाय इंजन, कितना है, forty thousand, 40,000 newton.
क्लियर है? ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, सारी गिवन चीजें जो जो थी हमने निकाल ली, उससे डाटा इंटरप्रेट हमने कर लिया है। पहला पार्ट में आपसे क्या पूछा गया है, the net accelerating force, net force हमें निकालना है। तो नेट एक्सेलरेटिंग फोर्स का मतलब होता है टोटल फोर्स हमें निकालना होगा यहाँ पे, ठीक है। टोटल फोर्स कैसे निकालेंगे, नेट फोर्स कह सकते हैं हम इसको, और we can say net force हमें निकालना है। ट्रेन का जो इंजन है वो कितना लगा रहा है, देखो 40,000 न्यूटन, ठीक है। अब जो फ्रिक्शनल टोटल कैसे निकालते हैं, ऐड कर देंगे ना फोर्सेस को, ठीक है। पहले हमारा कितना है 40,000 न्यूटन, ठीक है, और जो हमारा फ्रिक्शनल फोर्स आ रहा था यहाँ पे वो कितना है 5,000, वो तो कितना लग रहा है हमारा अपोजिट डायरेक्शन में लगता है तो माइनस आ गया यहाँ पे, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे कितना आ जाएगा 35,000 न्यूटन, ठीक है। तो हमने पार्ट नंबर ए को क्लियर कर लिया है। तो फर्स्ट पार्ट हमने क्लियर कर लिया, देखो फर्स्ट पार्ट हो गया हमारा। नेक्स्ट हमें सेकंड पार्ट देखना है। सेकंड पार्ट में क्या पूछा है, acceleration of the train, train की एक्सेलरेशन हमें फाइंड आउट करनी है। कैसे निकाल सकते हैं, देखो टोटल फोर्स हमें पता है ना कितनी अप्लाई कर रही है, वो कितना फोर्स अप्लाई कर रही है, 40, टोटल नेट फोर्स 35,000 अप्लाई कर रही है ट्रेन, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होगा, F is equals to M into A, ये फॉर्मूला हमें पता है, ठीक है। मास हमको पता है कितना है ट्रेन का, हमें अभी हमने टोटल मास कैलकुलेट करा कितना 18,000 केजी, ठीक है। तो फोर्स हम यहाँ पे लगा लिख देंगे, फोर्स की वैल्यू भी हमें पता है 35,000 is equals to mass कितना है 18,000, ठीक है, इनटू में एक्सेलरेशन हम निकाल लेंगे, इसको हम इधर इस साइड भेजेंगे, ठीक है, इसके नीचे आएगा ये, और हम आंसर सॉल्व कर सकते हैं, कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। 35 न्यूटन अपॉन में 18,000 के जी, हम इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा one point nine four, one point nine four four metre पर सेकेंड स्क्वायर हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। समझ में आया आपको? देखो फिर से एक बार रिव्यू करें इस चीज़ को, ठीक है, कैसे कैसे सॉल्व किया। सबसे पहले तो हमने टोटल ट्रेन का मास निकाल लिया है, ठीक है। टोटल ट्रेन के मास से हमने निकालना क्या था, फर्स्ट पार्ट में टोटल फोर्स और नेट फोर्स हमें निकालना था। नेट फोर्स क्या होता है, जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उन सबको ऐड कर दो, है ना, वही तो नेट आएगा, टोटल फोर्स वही तो होता है, नेट फोर्स टोटल फोर्स, ठीक है। तो टोटल फोर्स हमने देखा कि 40,000 तो इंजन अप्लाई करी और फ्रिक्शनल फोर्स आ रहा है, जो फ्रिक्शनल फोर्स हमेशा नेगेटिव होता है, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन में क्योंकि लग रहा है तो यहाँ पे ये माइनस कर देंगे, तो टोटल नेट फोर्स कितना आ गया 35,000 न्यूटन आ गया हमारा, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। फिर हमें एक्सेलरेशन निकालनी थी। एक्सेलरेशन क्या होती है, देखो एक्सेलरेशन निकालने के लिए हमें फॉर्मूला होता है F is equals to M A, mass into acceleration हमने पढ़ा है, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास फोर्स की वैल्यू हमें, हमने जस्ट अभी कैलकुलेट करी नेट फोर्स की वैल्यू, ठीक है। मास हमें पता है कितना, total mass of the train अभी हमने फाइंड आउट किया, ठीक है। यहाँ से एक्सेलरेशन कैसे निकाल सकते हैं हम, कैसे निकालेंगे, acceleration is equals to force upon में मास, बस यही तो किया है यहाँ पे, ठीक है। एक्सेलरेटिंग फोर्स अपॉन में मास 35,000 न्यूटन अपॉन में 18,000 केजी करते ही हमारा क्या आ जाएगा, एक्सेलरेशन ऑफ द ट्रेन आ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, an automobile vehicle has mass of 1500 KG, mass given है हमें, कितना है 1500 केजी हमें मास गिवन है। What must be the force between the vehicle and road if the vehicle is to be stopped. ठीक है, क्या पूछा गया है यहाँ पे, फोर्स पूछा गया है। फिर से हमें क्या निकालना है, फोर्स हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, vehicle to be stopped with the negative acceleration. Negative acceleration को क्या कहते हैं हम, रिटार्डेशन कहते हैं। ठीक है, क्लियर। तो एक्सेलरेशन हमें नेगेटिव वाली गिवन है यहाँ पे कितनी, 1.7 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जिसको हम रिटार्डेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, रिटार्डेशन कहते हैं। निकालना क्या है, force, simple, F is equals to M into में ए। मास कितना गिवन है हमें, सब कुछ तो गिवन है 1500, ठीक है, इंटू एक्सेलरेशन कितनी गिवन है माइनस वन पॉइंट सेवन। इसको क्या तुम मल्टीप्लाई करके सॉल्व नहीं कर सकते, बहुत आसान है ना, सिंपल फॉर्मूला लगाना है, F is equals to M A. ठीक है, चलिए सिंपल क्या लगाएँगे, F is equals to M A लगाएँगे यहाँ पे। बस आपको साइन का यहाँ पे दिख-, ध्यान रखना है। यहाँ पे रिटार्डेशन, नेगेटिव एक्सेलरेशन गिवन है तो this is retardation, minus one point seven से हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, हमारा आंसर कितना आ जाएगा, minus two five five zero newton, ये हमारा आंसर आ जाएगा, सिंपल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं यहाँ पे। What is the momentum of an object of mass m moving with the velocity v? Directly formula पूछा हुआ है भाई, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P is equals to M E, mass into में वेलोसिटी। कौन सा वाला ऑप्शन ठीक हो जाएगा, option number D, option number D will be correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं। Two objects each of mass 1.5 kg are moving in the same straight line but in the opposite direction. The velocity of each object is 2.5 meter per second before the collision, during which they stick together. What will be the velocity of combined object after collision? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा जो कॉन्सेप्ट लगने वाला है वो लगेगा मोमेंटम का। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं, हमारे पास दो ऑब्जेक्ट है, object A and object B. देख लेते हैं मास ऑफ ऑब्जेक्ट ए, जिसको हम कह देते हैं एम वन, कितनी वैल्यू है 1.5 केजी। उसी तरीके से mass of object B, B object का mass M two which is same 1.5 KG, ये हमें गिवन है। इसके साथ साथ हमें इन दोनों की वेलोसिटी भी गिवन है। Velocity of each object is 2.5 metre per second. Velocity of A, A की जो वेलोसिटी है जिसको हम क्या बोल रहे हैं यू वन कह देते हैं, वो कितनी है 2.5, five metre per second. ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे हमको क्या ध्यान रखना है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, बट इन अपोजिट डायरेक्शन। जो मूवमेंट हो रही है ना सेकंड वाले ऑब्जेक्ट की, वो अपोजिट डायरेक्शन में है, यानी कि यहाँ पे जो बी वाला जो ऑब्जेक्ट है जिसकी वेलोसिटी को हम you to लिख रहे हैं, उसकी वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में है, मूवमेंट कहाँ हो रही है, अपोजिट डायरेक्शन में, इस वजह से minus two point five metre per second आ जाएगा। ठीक है, ये हमने सारी गिवन चीज़ें लिख ली हैं। पूछा क्या है हमसे, हमसे पूछा है what will be the velocity of combined object after collision. Collision के बाद क्या होगी वेलोसिटी, ठीक है, कंबाइंड होने के बाद की जो वेलोसिटी है, जब स्टिक हो जाएंगे वो कोलिजन के बाद, तो उनकी वेलोसिटी क्या होने वाली है, कंबाइंड वेलोसिटी। ठीक है, ये हमें सब कुछ गिवन था। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या निकालने वाले हैं, मोमेंटम हम कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पे मोमेंटम बिफोर कोलिजन चेक करने वाले हैं। ठीक है, मोमेंटम बिफोर कोलिजन कैसे चेक करेंगे, देखो M one U one plus M two U two, ऐसे ही तो निकालते हैं। ठीक है, mass of first object U one, M one कितना है हमारे पास, वन पॉइंट फाइव है। ठीक है, यू वन कितना है, एक सेकेंड यहाँ पे हमने कुछ गड़बड़ की है, ओके हाँ टू पॉइंट फाइव सही लिखा है, two point five plus M one कितना गिवन है हमें इसके लिए, फिर से एम टू कितना गिवन है, सेम वैल्यू है ना, तो क्या हो जाएगी यहाँ पे एम टू की value one point five, one point five K G into U one जो है इसको हमें ध्यान से रख लिखना होगा minus two point five, minus two point five. ठीक है, तो इसको देखो लिखेंगे यहाँ पे one point five into two point five. अब ये यहाँ पे प्लस का साइन है, ये ओवरऑल क्या हो जाएगा माइनस का, तो minus one point five into two point five, ये क्या हो गया कैंसिल आउट, यानी कि ये क्या हो गया जीरो आंसर आएगा हमारा। बिफोर कोलिजन मोमेंटम की जो वैल्यू आई है वो कितनी आई है, जीरो आई है, इतना क्लियर हुआ हमें। ठीक है, पहली बात। अब सेकंड पॉइंट हमें यहाँ पे देखना होगा, अब हम क्या देखेंगे, मोमेंटम आफ्टर कोलिजन। ठीक है, कंबाइन करके निकालना ना, तो कॉम्बिनेशन के बाद जो टोटल मास आएगा, जो टोटल मास आएगा वो कितना होगा, M one plus M two कर दो ना, M one plus M two कर दो, कितना आएगा one point five plus one point five, कितना आ गया थ्री के जी। ठीक है, तो कंबाइंड वेट तो थ्री के जी आ चुका है, और हमें पता है according to the law of conservation of mass momentum before collision and after collision क्या होता है, सेम होता है। ठीक है, अब हमने निकाल चुके हैं हम बिफोर कोलिजन हमारा जो मोमेंटम आया है वो वैल्यू कितनी आई है, जीरो आई है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम थ्री इंटू वी, ठीक है, three into V which is combined mass is equals to zero. ठीक है, यानी कि वेलोसिटी आफ्टर कोलिजन भी कंबाइंड वेलोसिटी कितनी आई है हमारी, जीरो आई है। क्लियर, इस तरीके से हम इस पूरे न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मेन जो आपका लगना था वो क्या था, law of conservation of momentum. Law of conservation of momentum यहाँ पे आपका इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था जो आपको यहाँ पे अगर आता होता तो आप बहुत चुटकियों में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते, बहुत इजी क्वेश्चन था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं आपका। According to the third law of motion when we push an object the object pushes back. बिल्कुल सही बात है। थर्ड लॉ हमें क्या कहता है? Every object has equal and opposite reaction. अगर हम उसके ऊपर फोर्स लगा रहे हैं तो उस, वो भी हमारे ऊपर कुछ ना कुछ फोर्स को अप्लाई कर रहा है। ठीक है, with equal and opposite force. If the object is a massive truck parked along the roadside, it probably not move. वो मूव नहीं करेगा। अगर बहुत बड़ा ट्रक है, उसका मास भी तो बहुत ज़्यादा है, तो उसको मूव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, उसको हम मूव नहीं कर सकते हैं। तो इसकी एक्सप्लेनेशन, इसका लॉजिक आपसे, कॉन्सेप्ट आपसे पूछा गया है। तो क्या करेंगे, देखो स्टूडेंट ने क्या सोचा। A student justified this by answering that the two opposite and equal forces cancel each other. उसने कहा कि जितना फोर्स हम लगा रहे हैं उतना ही वो उसके ऊपर लगा रहा है, ट्रक हमारे ऊपर लगा रहा है तो कैंसिल आउट हो गया, इस वजह से मूवमेंट वहां पे नहीं हो रही है। बट ये जो जस्टिफिकेशन थी ये बिल्कुल रॉन्ग थी। ठीक है, स्टूडेंट का जस्टिफिकेशन क्या है, बिल्कुल रॉन्ग है। आपको ये जस्टिफिकेशन नहीं लिख के आनी है। क्या लिख के आओगे, two equal and opposite forces cancel each other if they act on the same body. Third law of motion जब हम पढ़ रहे थे तो मैंने आपको ये वाली चीज़ बताई थी कि किसी भी सेम ऑब्जेक्ट के ऊपर वो अप्लाई नहीं होता है, जो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस लग रहे होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स के ऊपर लग रहे होते हैं। ठीक है, according to the third law of motion action and reaction forces are equal and opposite but they both act on the different bodies. दो डिफरेंट बॉडीज के ऊपर वो अप्लाई होते हैं, hence they can not cancel each other. इस वजह से इस केस में वो कैंसिल आउट नहीं हो सकते हैं। ठीक है, when we push a massive truck then the force applied on the truck is not sufficient. जितना फोर्स हम लगा रहे हैं वो उसको अनबैलेंस करने के लिए भी तो चाहिए ना, हमें उससे ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा तभी तो वो मोशन में आएगा। ठीक है, वहां पे वो मोशन में क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि तो फो-, जो फोर्स है ट्रक के टायर्स के बीच में और ग्राउंड के बीच में वो बहुत ज़्यादा है, उसको ओवर ओवरकम नहीं कर पा रहे हैं हम। तो इसका जो राइट जस्टिफिकेशन होगा वो ये होगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, a hockey ball of mass 200 gram travelling in 10 metre per second, travelling at 10 metre per second in is strike by strike by a hockey stick so as to return it along its original path with the velocity at 5 meter per second. Calculate the magnitude of change of momentum occurred in the motion of hockey ball by the force applied by the hockey. निकालना क्या हमें, चेंज इन मोमेंटम, कुछ नहीं करना, चेंज इन मोमेंटम यानी कि डेल्टा पी की वैल्यू हमें यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। ठीक है, मास ऑफ हॉकी बॉल हमें गिवन है, कितना गिवन है, मास कितना गिवन है, 200 ग्राम्स, जिसको हम केजी के अंदर जब कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.2 kgs आ जाएगा। इतना तो कन्वर्जन हमें आता है अब, ठीक है। 0.2 kg हमारा आंसर आ जाएगा। Velocity of hockey ball before striking the hockey, ठीक है, पहले स्ट्राइक करने से पहले हॉकी बॉल का वेलोसिटी कितना था, वी वन जिसको हम नाम दे रहे हैं कितना था, 10 मीटर पर सेकेंड था, ठीक है। और स्ट्राइक करने के बाद जो वेलोसिटी हो गई उसको हमने वी टू बोल दिया है, वो भी हमें गिवन है 5 मीटर पर सेकेंड हमें गिवन है। बट यहाँ पे हमने माइनस फाइव क्यों अप्लाई करा, ये जो साइन आया है क्योंकि यहाँ पे गिवन है हमें कि ये अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। अ, जो देखो यहाँ पे आप देख सकते हो return to the original path, ठीक है, ओरिजिनल पाथ पे रिटर्न बैक, उसका जो डायरेक्शन थी वो अपोजिट हो चुकी है, इसी वजह से यहाँ पे जो साइन आया है हमने वो क्या लगाया है, माइनस फाइव हो गया है यहाँ पे, ठीक है। Clear, V one V two हमें क्लियर है, मास हमें गिवन ही है जिसको हमने कन्वर्ट कर लिया है। चेंज इन मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, M V one minus M V two. Simple हमने क्या कर दिया है, change in momentum find out किया, यहाँ से मास को हमने कॉमन निकाला है, M is equal to V one minus V two, हमें दोनों की वैल्यूज यहाँ पे गिवन है जिसको हम पुट करेंगे और आंसर कितना आ जाएगा हमारा, थ्री के जी मीटर पर सेकेंड हमारा आंसर आ जाएगा, आ जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अभी हम मूव करेंगे। सब कुछ हमें गिवन था इस क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, हमें बस चेंज इन मोमेंटम पता होना चाहिए कि कैसे फाइंड आउट करते हैं। चेंज इन मोमेंटम हमने यहाँ पे निकाल लिया इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं, यहाँ पे देखो, अब bullet of mass 10 grams, mass दे रखा है हमें बुलेट का, mass of bullet 10 grams, 10 grams mass given है, travelling horizontally with the velocity of, velocity of bullet भी हमको गिवन है, कितनी है, 150 metre per second, strikes a stationary wooden block and come to rest at 0.03 second. हमें टाइम भी गिवन है, कितना दे दिया, 0.03 सेकेंड टाइम दे दिया गया है। Calculate the distance of penetration, अच्छा एस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है सबसे पहले तो, ठीक है, ओके। फिर calculate the distance of penetration in the block and also calculate the magnitude of force, force भी निकालना है, ठीक है, फोर्स निकालना है तो हमें मास इंटू एक्सेलरेशन ये वाला फॉर्मूला चाहिए, एक्सेलरेशन हमारे पास है नहीं, ठीक है, और एस निकालना है तो फॉर्मूला क्या लगेगा, S is equals to U T plus में हाफ ए टी स्क्वायर, हमारे पास एक्सेलरेशन फिर से नहीं है, तो क्या करेंगे हम, क्या कर सकते हैं, इसको हम इनिशियल वेलोसिटी भी तो बोल सकते हैं। इनिशियल वेलोसिटी इसकी कित-, कितनी है, 150 मीटर पर सेकेंड। तो इसके लिए सबसे पहले हम equation, first equation of motion लगाएंगे, v is equals to U T plus v is equals, v is equals to U plus A T, ये लगाएंगे हम, ठीक है। हमारे पास फाइनल वेलोसिटी आफ्टर वो पेनिट्रेशन वो रुक गई है ना, तो फाइनल वेलोसिटी हमारी जीरो हो गई, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी हमारी कितनी है, 150 मीटर पर सेकेंड है। एक्सेलरेशन हमको निकालनी है, टाइम हमको गिवन है 0.03, 0.03 सेकेंड्स टाइम हमको गिवन है। निकालना क्या है, एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन इनटू में थ्री हो गया इज इक्वल्स टू, और यहाँ पे हम इसको ले आए हैं, यहाँ पे minus one fifty metre per second हो गया। यहाँ पे इसके नीचे क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, acceleration is equals to minus one fifty upon zero point zero three, जिसके ये पॉइंट्स को हटाने के बाद ऊपर हम क्या भेजने वाले हैं, हंड्रेड लगा देंगे, ठीक है। जैसे ही हमने यहाँ पे हंड्रेड लगाया, इसको हम कट करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा answer, minus five thousand, minus five thousand हमारा यहाँ पे, अ, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आंसर आ जाएगा, ठीक है। मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यूनिट लगा देते हैं, फिर आप कहोगे कि मैम आप खुद ही यूनिट नहीं लगा रहे, फिर हमें कहते हो कि यूनिट लगाओ यूनिट लगाओ, ठीक है। तो ये हमारा एक्सेलरेशन हमने फाइंड आउट कर लिए। जैसे ही हमारी एक्सेलरेशन आई तो क्या हम एस की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर सकते? इसका कलर चेंज कर लेते हैं एक बारी, बिल्कुल फाइंड आउट कर सकते हैं हम एस की value, distance S is equals to U T plus half A T square. T हमको गिवन है, एक्सेलरेशन हमने निकाल ली, इनिशियल वेलोसिटी हमें पता है 150, टाइम हमें पता है, एस की वैल्यू डायरेक्टली हम निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर हमें ए की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली है तो क्या F is equals to M A करके हम फोर्स नहीं निकाल सकते? मास हमको पता है ना कितना है, देखो 10 ग्राम दे रखा है, इसको केजी के अंदर, अंदर कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.1 केजी, ठीक है, क्लियर। देखो 0.01 केजी, 100 से डिवाइड करेंगे ना इसको, ठीक है, 0.01 केजी हमारे पास आंसर आ जाएगा। अब यहाँ से हम एक्सेलरेशन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो किस तरीके से निकालेंगे, यहाँ पे हम यहाँ तक हम निकाल चुके हैं, ठीक है। अब हमें क्या निकालनी है, एस की वैल्यू निकालनी है। S is equals to U T plus में half A T square. U की वैल्यू हमको गिवन है कितनी, 150, ठीक है। टी की वैल्यू 0.03 सेकेंड्स, ठीक है। फिर क्या लिखा निकाला हमने, एक्सेलरेशन हमारी माइनस फाइव थाउजेंड आई थी ना, इस वजह से ये साइन को हमने यहाँ पे चेंज कर दिया है, minus one by two into five thousand into T square, तो टाइम का हमने कर दिया स्क्वायर। इस तरीके से हमारा आंसर क्या आ गया है, टू पॉइंट, एस की वैल्यू कितनी आ गई है, two point two five metres, two point two five metres हमारा एस की वैल्यू आ गई है। अब हमें निकालना है फोर्स। फोर्स क्या होता है, F is equals to M A, F is equals to mass into में एक्सेलरेशन। मास हमको कितना गिवन है क्वेश्चन के अंदर, मास हमको गिवन है 10 ग्राम, 10 ग्राम है ना, इसको पहले केजी के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा ऐसा यूनिट के अंदर, तो कितना हो जाएगा 0.01 केजी, ठीक है। यहाँ पे हम पुट करेंगे 0.01 केजी इंटू एक्सेलरेशन, अभी हमने फाइंड आउट की थी कितनी आई थी हमारी, minus five thousand, minus five thousand से हमने इसको मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस पाँच हज़ार से हम इस, हमने इसको क्या करा, मल्टीप्लाई कर दिया, और हमारा आंसर क्या कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पे 50 न्यूटन हमारा, माइनस फिफ्टी न्यूटन हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम देखेंगे यहाँ पे, an object of mass 1 KG travelling in a straight line with the velocity 10 metre per second, ठीक है। मास हमको दे दिया गया है इसके अंदर, कितना गिवन है, One K G travelling in a straight line with velocity, initial velocity हमको दे दी गई है कितनी, टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये इस ऑब्जेक्ट ने कोलाइड किया है with and strikes to the stationary wooden block, ठीक है। एक वुडन ब्लॉक यहाँ पे रखा था, मान लीजिए यहाँ पे एक बॉल है जिसको हम ऑब्जेक्ट ए कह रहे हैं, जिसका मास कितना है वन के जी। ये मूव कर रही थी, यहाँ पे रास्ते में एक ब्लॉक आया जिसका मास हमको गिवन है कितना, एम टू कह देते हैं इसको, इसको एम वन बोल लो, ठीक हो, ठीक है, इसको एम वन बोल दो। एम टू ब्लॉक का मास है, मास ऑफ ब्लॉक कितना गिवन है हमें, पाँच के जी, ठीक है। पाँच के जी वाले वुडन ब्लॉक से ये टकरा गई, ठीक है। अब ये कंबाइन होके आगे मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो calculate the total momentum just before the impact and after the impact, यानी कि बिफोर कोलिजन और आफ्टर कोलिजन हमें मोमेंटम कैलकुलेट करना है। तो क्या फॉर्मूला होता है, देखो बिफोर कोलिजन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M one U one plus में एम टू यू टू, यही होगा ना बिफोर कोलिजन का, बिफोर कोलिजन का ये वाला फॉर्मूला हमारे पास हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे एम वन की वैल्यू कितनी है हमारी, मास कितना दे, दे रखा है वन के जी, वन के जी इंटू यू वन कितना है हमारा, you one is, you one कितना है टेन, ठीक है। एम टू कितना भी हो, यू टू हमारा क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है, क्योंकि तो इसकी तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो है ना, ये तो मूव ही नहीं कर रहा, ब्लॉक तो रेस्ट पे है, इसकी वेलोसिटी तो जीरो है इनिशियल वेलोसिटी, तो ये क्या हो गया हमारा आंसर, ये पूरा के पूरा पार्ट क्या हो गया है, जीरो हो गया है, ठीक है। तो बिफोर, बिफोर कोलिजन अगर हम मोमेंटम फाइंड आउट करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, टेन के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये हमारा मोमेंटम आ चुका है before collision. And after collision जब हम फाइंड आउट करेंगे तो दोनों का कंबाइंड मास यहाँ पे दे, लेने वाले हैं, ठीक है। आफ्टर कोलिजन अगर निकालेंगे, आफ्टर कोलिजन निकाला तो सबसे पहले तो टोटल मास, टोटल मास और कंबाइंड मास की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, ब्लॉक का मास पाँच के जी, ठीक है, और जो ऑब्जेक्ट ए था हमारा फर्स्ट ऑब्जेक्ट उसका वन के जी था, तो टोटल मास कितना आ गया है, सिक्स के जी आ गया है, ठीक है, सिक्स के जी आ गया। अब हमको पता है बिफोर और आफ्टर कोलिजन का जो हमारा वो होता है मोमेंटम होता है, वो क्या रहता है, रहता है कंजर्व, क्यों, due to law of conservation of momentum, ठीक है। तो हमारा कितना है, ये टेन आया है, तो अगर हम ले यहाँ पे M one, M one plus M two की वैल्यू हम निकाल चुके हैं वैसे, ठीक है, बट एक बार लिख लेते हैं, M one plus M two into V combined velocity is equal to किसके इक्वल हो जाएगी, वो टेन के इक्वल हो जाएगी। M one plus M two हमारा कितना आ गया, सिक्स के जी इंटू वेलोसिटी वी हमें देखना है, ठीक है, वेलोसिटी वी हमें गिवन नहीं है, calculate the velocity of the combined object, velocity हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है, इनटू में टेन, तो v is equal to ten upon v, ठीक है। एक सेकेंड, एक सेकेंड, टेन आ गया, six into V, six into V.
हाँ, सिक्स इंटू में भी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सिंपल यहाँ से v is equal to ten upon में सिक्स कर देंगे। ये हमारा क्या आ गया, फाइनल वेलोसिटी, कंबाइंड वेलोसिटी हमसे पूछी गई थी, हमने फाइंड आउट कर दी, सिंपल, ठीक है। इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक बार फिर से देखेंगे, एक बार फिर से रिवाइज करेंगे इसको। देखो ऑब्जेक्ट ए का मास वन के जी, ब्लॉक का मास एम टू जिसको हमने बोला वो फाइव के जी का है। वेलोसिटी हम दे दे सकते हैं, ब्लॉक की वेलोसिटी कितनी है, यू टू कितनी हो गई जीरो, यू वन कितनी है, यू वन हमको गिवन है ना, यू वन कितनी देर की थी, दस, टेन मीटर पर सेकेंड दे रखी थी, ये हो गई, ठीक है। फिर हमने टोटल मोमेंटम बिफोर इंपैक्ट यानी कि बिफोर कोलिजन निकाला M one U one plus में एम टू यू टू करके, ठीक है, ये हमारा जीरो हो ही गया, तो टेन के जी मीटर पर सेकेंड हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अब आफ्टर कंबाइंड ऑब्जेक्ट जब कंबाइन करेगी तो टोटल मास हमने निकाला कितना आ गया, five plus one six K G आ गया, ठीक है मैम। अच्छा, फिर मोमेंटम निकाला, मोमेंटम ऑफ कंबाइंड ऑब्जेक्ट कितना आ गया हमारा, सिक्स वी आ गया, सिक्स वी के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, ओके। अब हमको पता है मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व बिफोर और आफ्टर कोलिजन, तो इस तरीके से हमने six V equals to ten रखा और हमारा टेन अपॉन में सिक्स आंसर आ गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखेंगे, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं इसका। An object of mass 100 kg is accelerated uniformly fro-, from a velocity of 5 meter per second to 8 meters per second in 6 seconds. Calculate the initial and the final momentum of the object and also find the magnitude. Magnitude भी फाइंड आउट करना है, इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी आपको गिवन है। यहाँ पे मास का जो ऑब्जेक्ट है आपको कितना गिवन है, m is equal to hundred K G. U initial velocity कितनी गिवन है, 5 metre per second, and v which is final velocity, v final कितनी गिवन है, 8 मीटर पर सेकंड। हमें टाइम भी गिवन है, t is equal to t second, सब कुछ हमें गिवन है। हमें निकालना क्या है, चेंज इन मोमेंटम हमें निकालना है शायद। Also find the magnitude and initial and final momentum निकालना है, और साथ ही साथ find the magnitude of force exerted on the object, force भी हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इनिशियल मोमेंटम निकालेंगे। कैसे निकालते हैं इनिशियल मोमेंटम? मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, m इंटू वी तो होता है, और v यहाँ पे क्या ले लेंगे, u ले लेंगे, क्योंकि हम इनिशियल मोमेंटम की बात कर रहे हैं। तो p इनिशियल, p इनिशियल यहाँ पे लिख लेंगे हम, ठीक है। इनिशियल मोमेंटम की वैल्यू क्या हो जाएगी, m इंटू में u हो जाएगी। P फाइनल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, m इंटू में v हो जाएगी। U की वैल्यू भी हमें गिवन है, v की वैल्यू भी गिवन है हमें, और m की वैल्यू भी हमें गिवन है। तो m इंटू में u किया हमने, कितना आ गया, 500, ठीक है। इसी तरीके से फाइनल को किया तो यहाँ पे भी m इंटू वी किया तो 100 इंटू में 8 किया तो कितना आ गया, 800 के जी मीटर पर सेकंड आ चुका है, ठीक है। अब हमें फोर्स कैलकुलेट करना है। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, force is equal to change in momentum upon time. ये हमने पढ़ा था, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? Change in momentum upon time पढ़ा, तो चेंज इन मोमेंटम हमने यहाँ पे लिखा 800 माइनस 500 अपॉन में कितना आ जाएगा टाइम, 6 सेकंड। ये कितना आ गया, 300।
ठीक है, 300 अपॉन में कितना आ गया, 6 सेकेंड। इसको जब हम काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 50 न्यूटन। सिंप्लीफाई कर, करते ही इसका आंसर कितना आ जाएगा, 50 न्यूटन इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं, इसमें क्या पूछा हुआ है, how much momentum will a dumbbell of mass 10 KG transfer to the floor. यानी कि निकालना क्या है हमें, हमें निकालना है मोमेंटम की वैल्यू, ठीक है। To the floor if it falls from a height of 80 centimetres, हमें डिस्टेंस गिवन है 80 सेंटीमीटर्स, ठीक है, 80 सेंटीमीटर्स, यानी कि इसको अगर हम मीटर के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 0.8 मीटर हमें एस की वैल्यू, डिस्टेंस की वैल्यू गिवन, गिवन है। टेक इट्स डाउनवर्ड एक्सेलरेशन, हमें एक्सेलरेशन भी गिवन है कितना, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हमें इसका एक्सेलरेशन गिवन है, ठीक है। मास भी हमें इसका गिवन है, m is equals to 10 K G, ठीक है, मास भी हमें इसका गिवन है। निकालना क्या है हमें, हमें फाइंड आउट करना है मोमेंटम। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P is equals to M V, ठीक है। हमें क्या निकालनी पड़ेगी, वेलोसिटी v हमें चाहिए, जबकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी हमें समझ में आ रही है कितना होगा, जीरो होगा, यानी कि हमें फाइनल वेलोसिटी अगर हमने निकाल ली तो हम मोमेंटम निकाल सकते हैं। तो इसके अंदर हम फॉर्मूला लगाएंगे v v square minus U square is equals to two A S. हमारे पास सब कुछ गिवन है, इसके अंदर हम वैल्यू लगाएंगे, v की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। उस v की वैल्यू को हम p is equals to M V के अंदर पुट करेंगे और मोमेंटम का वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। सिंपल क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्या किया हमने, v square minus U square is equals to two A S को पुट किया हमने, v square की जगह पे v square और u हमारा क्या है, जीरो, तो ये जीरो हो गया है, ठीक है। एक्सेलरेशन हमारी 10 है और, और जो हमारा डिस्टेंस है वो 0.8 मीटर्स है, तो वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, 4 मीटर पर सेकंड आ जाएगी सॉल्व करने के बाद किसकी, फाइनल वेलोसिटी की। वेलोसिटी हमारी आ चुकी है, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, अब हमको निकालना है मोमेंटम। मोमेंटम कैसे निकालेंगे हम, मोमेंटम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल m इंटू में वी करेंगे, m इंटू में वी करते ही 10 इंटू में 4 मीटर पर सेकेंड को करेंगे तो 40 के जी मीटर पर सेकेंड आपका क्या आ जाएगा, मोमेंटम की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट हमें देखो क्या निकालना है, मोमेंटम ट्रांसफर्ड, बस आ गया हमारा के, अ, 40 के जी मीटर पर सेकेंड, यही तो हमें फाइंड आउट करना था। चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, using a horizontal force of 200 newton we intended to move a wooden cabinet. एक वुडन कैबिनेट है जिसको मूव करने की हम कोशिश कर रहे हैं across a floor at a constant velocity. What is the frictional force that will be exerted on the cabinet. हमें फ्रिक्शनल फोर्स को फाइंड आउट करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका एक वुडन कैबिनेट दिया गया है, ठीक है, जिसको हम 200 न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। अप्लाइड फोर्स क्या है हमारा, 200 न्यूटन, ठीक है। This is applied force. Force of friction इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में होने वाला है। This is applied force, okay, horizontal direction में, ओके। यहाँ पे आपको वेलोसिटी गिवन है, हमें फोर्स दे रखा है कि जो अप्लाई कर रहे हैं हम अप्लाइड फोर्स इज 200 न्यूटन, क्लियर। हमें वेलोसिटी गिवन है क्या, कांस्टेंट। वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट, और हमें फाइंड आउट करना है फ्रिक्शनल फोर्स। हमें एक बात पता है, जब भी वेलोसिटी कांस्टेंट होती है तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, सिंपल सी बात है। तो एक्सेलरेशन यहाँ पे क्या हो गया हमारा, जीरो।
अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? फ्रिक्शनल फोर्स फाइंड आउट करना है। अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो हमारा फोर्स कितना हो जाएगा? वो भी तो जीरो हो जाएगा। कैसे? F is equals to M A mass into acceleration. अगर एक्सेलरेशन जीरो हो गई है तो किसी से भी मल्टीप्लाई कर लो, फोर्स कितना आएगा? जीरो आएगा। ओके, तो फोर्स हमारा कितना आ रहा है यहाँ पे? जीरो आ रहा है, नेट फोर्स। ठीक है, अब हमें नेट फोर्स फाइंड आउट करना है। नेट फोर्स अगर हम निकालें तो कैसे निकालेंगे? देखो, अप्लाइड फोर्स, फोर्स जो हमने अप्लाई करा है यानी कि 200 न्यूटन माइनस में फ्रिक्शनल फोर्स, राइट, जिसकी वैल्यू अभी हमने देखी कितनी आई है? जीरो आई है, क्योंकि वेलोसिटी क्या है? कांस्टेंट है। तो इसका मतलब अगर हम यहाँ से F, जो कैपिटल वाला F है वो हमारा अप्लाइड फोर्स को दिखा रहा है, एंड जो स्मॉल वाला F है वो किसको दिखा रहा है? फ्रिक्शनल फोर्स को दिखा रहा है। अगर ये वाली इक्वेशन हमारी बनती है तो क्या अगर हम यहाँ से फ्रिक्शनल फोर्स निकालेंगे तो इसकी वैल्यू सेम नहीं आएगी? यानी कि फ्रिक्शनल फोर्स और अप्लाइड फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या आने वाला है? सेम आएगा। क्यों? उसका रीजन अभी हमने यहाँ पे समझा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखेंगे हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम पढ़ लेते हैं, क्या पूछा गया है। देखो काफी बड़ी सी स्टेटमेंट दी है यहाँ पे। Akhtar, Kiran and Rahul were riding in a motor car that were moving with a high velocity. High velocity से मूव कर रही थी on a express way when an insect hits the windshield. वो जिस मोटर कार में बैठ के जा रहे थे उस विंड, उसकी विंडशील्ड के ऊपर एक इंसेक्ट आके टकराता है। ठीक है, तो क्या होता है देखो, इन तीनों ने इस सिचुएशन के ऊपर सोचा और तीनों ने अपनी अपनी स्टेटमेंट दी कि इंसेक्ट की डेथ क्यों हुई, ऐसा क्या हुआ। सबसे पहले किरण ने क्या कहा, Kiran suggested that the insect suffered a greater change in momentum. उसने क्या कहा कि मोमेंटम के अंदर काफी ज्यादा चेंज आया है as compare to the momentum of motor car. Motor car के कंपैरिजन में इंसेक्ट के मोमेंटम के अंदर ज्यादा चेंज आया है। ठीक है, फिर अख्तर, अख्तर ने क्या कहा, Akhtar said that the since the motor car were moving with a larger velocity, it exerted a larger force on the insect. इसने क्या कहा, अख्तर ने कहा कि फोर्स ऑफ, फोर्स जो लगा है इंसेक्ट के ऊपर वो ज्यादा लगा है क्योंकि वेलोसिटी ज्यादा थी। फिर थर्ड जो है राहुल, उसने क्या कहा, उन्होंने कहा कि he said that both the motor car and insect experience same force and change in the momentum. तो राहुल ने बिल्कुल ही एक अलग स्टेटमेंट दी। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है साफ साफ कि यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट्स की हम बात कर रहे हैं, एक तो हमारी मोटर कार है, दूसरी क्या है, इंसेक्ट है। तो दो ऑब्जेक्ट्स की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे आपका third law of motion apply होने वाला है, यानी कि इक्वल एंड अपोजिट फोर्स यहाँ पे लगने वाला है। ठीक है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन के हिसाब से। तो यहाँ पे फोर्स ऑन इंसेक्ट मैग्नीट्यूड जो होगा वो किसके इक्वल होने वाला है, मोटर कार के ऊपर, मोटर कार के बिल्कुल इक्वल होगा according to third law. Third law के हिसाब से बिल्कुल सेम होना चाहिए। यानी कि जो अख्तर ने बात कही थी कि एक के ऊपर ज्यादा फोर्स एग्जर्ट हो रहा है वो बिल्कुल गलत है। ठीक है, बट जो राहुल ने कहा था कि सेम फोर्स लगेगा दोनों के ऊपर, वो बिल्कुल सही बात थी। अब हमको पता है कि फोर्स क्या होता है, फोर्स को किस तरीके से हम डिफाइन करते हैं मोमेंटम की टर्म्स में, चेंज इन मोमेंटम, राइट, यानी कि change in momentum upon time, change in momentum upon time, change in momentum upon time. तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, चेंज इन मोमेंटम, Change in momentum upon time, ऐसा होता है, ठीक है। अब ये टाइम से टाइम तो कट हो जाएगा, यानी कि चेंज इन मोमेंटम भी क्या होने वाला है, सेम रहेगा। Before collision and after collision change in momentum भी सेम होता है। यानी कि राहुल की जो स्टेटमेंट थी, जो राहुल की स्टेटमेंट थी वो क्या थी, बिल्कुल करेक्ट थी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम देखने वाले हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा होगा, how much momentum will a dumbbell of mass 10 kg transfer to the floor if it falls from a height of 80 centimeters? हमें सबसे पहले तो S दे दिया है, डिस्टेंस दे दिया है 80, 80 centimeters, 80 centimeters। अब इसको SI unit यानी कि मीटर के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे तो 0.8 मीटर्स आपका आ जाएगा डिस्टेंस। क्लियर। और क्या क्या गिवन है हमें, हमें मास भी गिवन है, मास हमें दे रखा है 10 kg। ओके, नेक्स्ट और क्या दिया हुआ है हमें, हमें एक्सेलरेशन भी गिवन है, acceleration is 10 metre per second square. Find out क्या करना है हमें, मोमेंटम फाइंड आउट करना है। तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इनटू में वेलोसिटी, ठीक है। ओके, यहां से हमें एक चीज और समझ में आ रही है कि उसको एक हाइट से ड्रॉप किया, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी यू क्या कितना हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। क्लियर, ये इंपॉर्टेंट बात थी। ओके, अब हमें मास तो हमें गिवन है, हमें मोमेंटम फाइंड आउट करना है, हमें v चाहिए। V निकालने के लिए हम इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएंगे, v square minus u square is equals to two A S, ठीक है। V स्क्वायर हमें फाइंड आउट करना है, u कितना है, initial velocity is zero, clear. 2 into acceleration हमें कितनी गिवन है, 10, तो यहाँ पे हमने 10 पुट कर दिया। और s की वैल्यू कितनी है, 0.8 है। इसको जैसे ही हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, देखो 20 इंटू 0.8, यानी कि कितना आ गया 160, सॉरी 16 आ गया है वी स्क्वायर। अब यहाँ से मैंने क्या करा, देखो v जो स्क्वायर था उसको उस साइड भेज के रूट के अंदर कन्वर्ट कर दिया है, तो यहाँ पे v की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, 4 आ जाएगी। 4 वेलोसिटी यूनिट के साथ लिखेंगे इसको, v is equals to 4 metre per second, ठीक है, 4 मीटर पर सेकेंड आ चुका है। अब हम आसानी से p is equals to M V लगा सकते हैं। मास कितना दे रखा है हमें, 10 के जी, ठीक है, और वेलोसिटी कितनी है, 4 है, तो कितना आ जाएगा 40 के जी, इसकी यूनिट लिख लेते हैं ढंग से, 40 के जी, 40 के जी मीटर पर सेकेंड। क्लियर, ये आपका क्या आ गया है, मोमेंटम आ गया है। क्लियर, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है, देख लीजिए एक बार फिर से। क्लियर, ये आपका इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था, तो आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। Thank you for watching this video.